So hello guys, welcome to my YouTube channel Ritik technical support. So इस वीडियो में हम बात करेंगे कि अगर आप लोग Samsung A14 phone use कर रहे हैं तो कैसे आप लोग इसमें कीबोर्ड का सेटअप करेंगे। ओके, वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लेना है। सो फर्स्ट ऑफ ऑल हम यहाँ पे कोई भी सर्चिंग वाला ऑप्शन ओपन कर लेते हैं जिससे हमारा कीबोर्ड ओपन हो जाए। अब यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि सैमसंग का डिफ़ॉल्ट वाला कीबोर्ड आपको देखने को मिलता है। अब यहाँ पे आप लोग काफ़ी कुछ चीज़ें कस्टमाइज़ कर सकते हैं, जैसे कि अगर हम यहाँ पे थ्री डॉट पे क्लिक करेंगे तो आप लोग यहाँ पे गूगल ट्रांसलेट का डायरेक्टली यूज़ कर सकते हैं, क्लिपबोर्ड यूज़ कर सकते हैं, टेक्स्ट को आप लोग एडिट कर सकते हैं, कुछ आपको एक्स्ट्रा मोड मिलते हैं। उसके बाद कीबोर्ड के साइज़ को अगर मेंटेन करना हो तो वो भी आप लोग कर सकते हैं। देन स्लाइड करेंगे, सैमसंग पास मिनी मोड जैसे फीचर मिलेंगे। सेटिंग्स के आइकन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप लोग लैंग्वेज वगैरह सेटअप करना हो, smart typing, style and layout में आप लोगों को अगर कस्टमाइजेशन करना हो तो काफ़ी कुछ चीज़ें आप लोग यहाँ पे कर सकते हैं। अगर आप लोग को कोई भी डाउट रहता है तो आप लोग हमें WhatsApp कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Jai Mata Di.